गुन्मॉर्निंग स्टुडेंट्स आज हम पढ़ेंगे हिंदी में पाठ तेरा रहीमन विलास तो यहां रहीम दाज जी के दौरा लिखे हुए दोहे दिये गए हैं अब हम देखते हैं कि रहीम दाज जी इन दोहों के दौरा हमसे क्या कहना चाह रहे हैं रहीमन चुप हवे बैठिये देख दीनन को फेर जब नेके दिन आई हैं बनत न लगहे बैर तो इस दोहे दौरा रहीमन दाज जी कह रहे हैं कि लोग चुप होकर नहीं बैठ रहे हैं और तब भी नहीं बैठते होंगे इसलिए बादशा अकवर के नौ रतनों में से एक अब्दुल रहीम खाना खाना ने ये हिदायत दी थी कि लोग लोगों को चुप होकर बैठना चाहिए दूसरे दोहे में रहीमन दाज जी क्या कह रहे हैं जो रहीम उत्तम प्रकृती का करी सकत कुसंग चंदन विश्व व्यापत नहीं लिप्टे रहत भुजंग तो इस दोहे में रहीम दाज जी कह रहे हैं अच्छे व्याभार वाले व्यक्तियों पर बुरी संगती वाले व्यक्तियों का असर नहीं होता जिस प्रकार चंदन के व्रिक्ष पर साप लिप्टे होने पर भी व्रिक्ष पर विश्व का कोई प्रभाब नहीं परता साप में क्या होता है विश होता है लेकिन वह चंदन के पेड़ पर कितना ही लिप्टा रहें चंदन के पेड़ पर उसका कोई भी प्रभाब नहीं पड़ता उसी प्रकार अच्छे व्याभार वाले व्यक्तियों के व्याभार में बुरी संगती के व्याभार वाले व्यक्तियों का कोई प्रभाब नहीं पड़ता अगले दोहे में रहीमदाजी कह रहे हैं जो रहीम सुख होते है उपकारी के अंग बाटन वारे को लगे जयो महंदी के रंग तो इस दोहे में रहिंदाजी कह रहे हैं दूसरों की भलाई करने वाला उसी प्रकार से सुखी होता है जैसे दूसरों के हातों पर महंदी लगाने वाले की उंगलियां खुद भी महंदी में रंग जाती है जो दूसरे वेक्तियों की साहता करता है वो भी सुखी होता है इसलिए दूसरों की मदद अत्वा परोकार का बहुत ही अधिक महत्व होता है रहिमन देख बढ़ेन को लगू न दीजिये डारी जहां काम आवेश हुई कहां करी तरवायरी मतलब रहिमन दाज जी दोहे के द्वारा कह रहे हैं कि बढ़ों के संपर्क बढ़ने पर छोटों को नहीं भूलना चाहिए उसी प्रकार जहां पर सुखी का काम हो वहां तलवार का उपयोग नहीं क्या जा सकता अर्थान बड़ों के सामने हमें छोटों को नहीं भूलना चाहिए क्योंकि कभी-कभी जो काम छोटे कर सकते हैं वो बड़े नहीं कर सकते जो काम सुई कर सकती हैं वो काम तलवार नहीं कर सकती रहिमन धागा प्रेम का मत तोरो चटकाए जोरे तो फिरी ना जुरे जुरे गाट परी जाए तो इसके द्वारा रहीमदाजी कह रहे है रहीमदाजी कहते हैं कि प्रेम का नाता नाजुक होता है इसे जटका दे कर तोड़ना उचित नहीं होता यदि यह प्रेम का धागा एक बार तूट जाता है तो इसे मिलाना बहुती कटिन होता है और यदि मिल भी जाए तो टूटे हुए धागों के बीच में गाट पड़ जाती है इसलिए प्रेम के संबंदों को जटके के साथ नहीं तोड़ना चाहिए तो आज हमने रहीमन बिलास में रहीम दाज जी द्वारा लिखे हुए दोहों को पड़ा और समझा आज आपको इन दोहों को कम से काम दो बार रीट करना है और नेक्स पिरिट में हम इसके प्रश्नोत्तर लिखेंगे